ज्वाइन आईएएफ यानी कि Indian air force, be a partner in national defence, राष्ट्रीय सुरक्षा में भागीदार बने। Indian Air force की ऑफिशियल वेबसाइट पे कुछ ऐसा अपडेट इस समय दिखाई दे रहा है और ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। आप खुद इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर हम बात करने के लिए इस आए हैं कि क्या आपकी तैयारी चल रही है या कि फिर आईपीएल के चक्कर में ये तैयारी आपकी फीकी न पड़ जाए। देखिए, आईपीएल हर साल आएगा और ये exam भी हर साल आएगा, लेकिन आपकी एज उस समय जा चुकी होगी। तो अगर आपका सपना है कि Indian Air force ज्वाइन करना है तो अपने मकसद को डेली याद रखिए और डेली प्रिपरेशन करते रहिए। और इसके लिए अगर आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं Indian Air force के, तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा कि आपके अंदर की चिंगारी जाग उठेगी। जैसा कि एक अपडेट बताया गया था कुछ समय पहले कि आपका जो स्टार वन ट्वेंटी ट्वेंटी का परीक्षा है ग्रुप एक्स वाई और एक्स वाई बोथ का, उसमें जिक्र किया गया था कि फर्स्ट वीक यानी कि नवंबर के फर्स्ट वीक में होगा, तो वो अभी तक वैसे का वैसा बरकरार है। तो उम्मीद जताई जा सकती है कि नवंबर में आपका exam होगा। तो क्या आप उस exam के लिए तैयार हैं और किस हद तक तैयार हैं, इस चीज़ को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। भारतीय वायुसेना अगर आपका सपना है तो सबसे बड़ी चीज़ कि इसमें exam पास करना होगा, एक्स हो या कि फिर वाई हो या एक्स वाई बोथ हो। Exam में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो होता है वो इंग्लिश है और इंग्लिश में पास होना अनिवार्य है। तो इंग्लिश के जिस भी सेक्शन में आपको प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही हो, चाहे वो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो या इडियम फ्रेज हो या एंटोनिम हो या साइनोनिम हो या फाइंड द एरर हो या फिल इन द ब्लैंक हो या पैसेज हो या एक्टिव पैसिव हो या नरेशन हो, जो भी सेक्शन हो, अगर आपको उसमें प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ये वीडियो स्पेशली इसलिए बनाई जा रही है कि आप तैयारी कर रहे हैं या कि फिर नहीं कर रहे हैं, ये सब अपडेट आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। साथ ही साथ आपको जिस चीज़ में प्रॉब्लम है वो बताएंगे और आप किस हद तक तैयार हैं वो अपना जोश, जुनून और जज्बा कमेंट बॉक्स में दिखाएंगे।
उसके बाद इस संडे को होने वाले टेस्ट के लिए आपको आगाह करने के लिए वीडियो बनाई जा रही है कि इस बार जो टेस्ट होगा वो बहुत ही मज़ेदार होगा और बहुत ही बेहतरीन टेस्ट होगा और ये कठिन भी हो सकता है, तो इसके लिए आप मेंटली तैयार रहिएगा। इस संडे आपका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। अभी से हम आपको आगाह कर दे रहे हैं, आप कुछ इस प्रकार से तैयारी करिए कि मान लीजिए कि आपको संडे को exam ही देना है, तो जैसे तैयारी जैसे पहले आपका टेस्ट हुआ करता था उसी प्रकार से टेस्ट होगा इस संडे को, लेकिन बेहतरीन ढंग से, और आप उसके लिए मेंटली प्रिपेयर होंगे। इस बार हमें उम्मीद है कि आप टेस्ट में कम से कम 75% ज़रूर अपना रिजल्ट दिखाएंगे। उम्मीद है कि आप सभी बेहतरीन होंगे और तैयारी कर रहे होंगे। अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।